DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees online admission open visit DPS Ajmer dot in.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. आज बात राजस्थान के डेढ़ लाख अधिकारियों पे जारी किए गए उस सरकारी आदेश की, जिसने राजस्थान के करीब डेढ़ लाख से अधिक गजेटेड अधिकारियों को 30 जून तक अपनी सभी अचल संपत्तियों का ब्यौरा राज्य सरकार को देना होगा। राज्य के कार्मिक विभाग ने इसके लिए सरकारी आदेश जारी कर दिए हैं। अब सभी अधिकारियों को 30 जून तक अपनी अचल संपत्ति का ब्यौरा देने के निर्देश भी दे दिए गए हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिस अधिकारी ने यह जानकारी नहीं दी, उस अधिकारी का इंक्रीमेंट और प्रमोशन बाधित भी हो सकता है। MTTV INDIA को प्राप्त जानकारी के अनुसार जिन अधिकारियों ने आईपीआर भरते समय गलत प्रविष्टियां अंकित कर दी थी, वे सभी अधिकारी इस अवधि में ऑनलाइन संशोधित आईपीआर भर सकेंगे और राजकाज सॉफ्टवेयर पर 1 जनवरी 2020 की स्थिति का अचल संपत्ति का संपूर्ण ब्यौरा देना होगा। जानकारी के अनुसार पूर्व में 31 जनवरी तक राजकाज सॉफ्टवेयर पर इसका ब्यौरा देना था, लेकिन अब यह अवधि 30 जून तक बढ़ा दी गई है। सभी राजपत्रित अधिकारियों को 1 जनवरी 2020 की स्थिति का अचल संपत्ति का ब्यौरा देना होगा। आपको बता दें कि राज्य में करीब डेढ़ लाख राजपत्रित अधिकारी हैं। 4800 पे ग्रेड पाने वाले कर्मचारियों को राजपत्रित अधिकारी कहा जाता है। राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में पदस्थ अधिकारियों के साथ ही कॉलेज व्याख्याता, प्रोफेसर, हेडमास्टर, प्रिंसिपल, डॉक्टर और पुलिस निरीक्षक समेत अन्य श्रेणी में आते हैं। राज्य में करीब 40-50 हजार शिक्षक राजपत्रित अधिकारी के दायरे में आते हैं और अब राजपत्रित अधिकारी तय समय पर अपनी अचल संपत्ति का ब्यौरा नहीं देते हैं तो उनका वार्षिक इंक्रीमेंट रुक जाएगा, साथ ही उनका एसीआर भी प्रभावित होगा। इसके साथ ही अधिकारी को भविष्य में पदोन्नति मिलने में भी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि पिछली वसुंधरा राजे सरकार ने भी अचल संपत्ति का ब्यौरा लिया था। जिन अधिकारियों ने ब्यौरा नहीं दिया उनका वार्षिक वेतन रोक दिया गया था।